ओके बच्चों, हम लोग paper review स्टार्ट करते हैं। ये है आज का पेपर 14 जून 2022, सेकेंड ईयर का पहला पेपर जो कि physics से स्टार्ट हुआ है आज। अ, ये जो पेपर आया है आज, इसके बारे में मिक्स रिव्यूज़ थे, लेकिन सबसे पहले मैं आप लोगों को ये दिखा दूं कि इसमें आप बच्चों को जो सेकेंड ईयर के बच्चे थे और मोस्टली ये वीडियो जो देख रहे होंगे वो फर्स्ट ईयर के बच्चे देख रहे होंगे कि आपको इंपॉर्टेंट फार्मूलाज सब दिए हुए थे, अ, जो जो वैल्यूज़ इसमें यूज़ हो रही थी, राइट। मतलब अगर आपके पास E is equal to K Q by R square, K की वैल्यू, म्यू नॉट की वैल्यू, रेडबर्ग कांस्टेंट की वैल्यू, एच की वैल्यू, प्लैंक कांस्टेंट, इलेक्ट्रॉन का चार्ज, जो इलेक्ट्रॉन का चार्ज एक बहुत बेसिक चीज़ है जो कि हर बच्चे को होनी चाहिए, वो भी दी हुई थी। और अच्छी बात यह है इस पेपर की कि जो फेडरल बोर्ड का आज का पेपर था वो ये कि ये जो तमाम फार्मूले दिए हुए हैं, बेसिकली तो किताब में लातादाद फार्मूले हैं, कोई सौ दो सौ सौ डेढ़ सौ फार्मूले हैं अगर मिला जुला के हम सारा पढ़ें तो, लेकिन ये वो तमाम फार्मूला दिए हुए हैं जो कि कहीं ना कहीं ऊपर लॉन्ग क्वेश्चन में, शॉर्ट क्वेश्चन में, न्यूमेरिकल में या एमसीक्यूज में अप्लाई हो रहे हैं। तो फेडरल बोर्ड की जो सबसे अच्छी बात इस दफ़ा है वो ये है कि जो आपको फार्मूलाज दिए हुए हैं उनसे आपको ये पता लग सकता है कि ये तमाम फार्मूला कहीं ना कहीं शॉर्ट क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन या न्यूमेरिकल में या एमसीक्यूज में एडजस्ट लाजमी होगा। इट मीन्स अगर ये फार्मूला है phi is equal to N B A या N A B, E is equal to L delta I delta T, ये सेल्फ इंडक्शन का या पावर का, ये कहीं ना कहीं इस्तेमाल लाजमी होना है। E is equal to delta V, ये जो किरचॉफ लॉज है, ये कहीं ना कहीं इस्तेमाल लाजमी होगा। मतलब कोई भी फार्मूला, कोई भी वैल्यू ये वाली, ये वाली ऐसे एज इट इज नहीं दी हुई, ये कहीं ना कहीं एडजस्ट लाजमी हो रही है। बीटा रेडिएशन का दिया हुआ है। तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि फार्मूलाज आपको जो फर्स्ट ईयर के बच्चे हैं उनके पेपर में भी दिए जाएंगे और वो तमाम चीज़ें एडजस्ट होंगी कहीं ना कहीं पेपर में। पेपर से पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो आप लोगों का जो सेक्शन सी है लॉन्ग क्वेश्चन, वो तमाम वही आए हैं जो आ, हमारे चैनल पे जो दो वीडियोस थी physics की, एक सेकंड ईयर की आ, जिसमें तमाम कॉम्प्रिहेंसिव किताब से निशान लगाए थे, और एक दफ़ा मैंने जो हैंड रिटन आपको लिख के दिए थे कि ये ये लॉन्ग है। अगर वो कोई बच्चा देखे तो वो तमाम लॉन्ग वही हैं। कैपेसिटर में चार्जिंग डिस्चार्जिंग पहला लॉन्ग ही जब कैपेसिटर का लास्ट वीडियो में मैंने बताया था तो वो ये था, ठीक हो गया। उसके बाद आपका उसके बाद आपका जो है वो अम्पेयर लॉ मैंने दस दफ़ा बताया था कि यार अम्पेयर लॉ करना है आप लोगों ने, उस सोलिनॉइड्स की उसकी एप्लीकेशन भी करनी है, उसी से रिलेटेड न्यूमेरिकल भी आ गया, और सबसे अच्छी बात कि उस सोलिनॉइड वाला फार्मूला भी गिवन है नीचे, ठीक हो गया। एन आई ए बी जो हम लोगों ने अभी थोड़ी देर पहले देखा था, राइट, तो वो उस न्यूमेरिकल से रिलेटेड उसका फार्मूला भी गिवन है। ओके, तो इसके बाद आ जाते हैं अब आप, हाँ ये एन ए बी, देन आप लोग इसके बाद जो है लॉन्ग वो है R L C series circuit. मैंने अभी कल जो परसों वीडियो डाली है physics की, उसमें आप लोग देख सकते हैं जो, अ, फिफ्थ या सिक्स चैप्टर है उसमें R L C series circuit लिखा होगा लॉन्ग में, रेजोनेंस लिखा होगा लॉन्ग में, ये तमाम वही चीज़ें आई हुई हैं। एक्सरेज, एक्सरेज के साथ मैंने लेजर एक्सरेज, अ, जो सेकंड लास्ट चैप्टर में से मेंशन किया था उसमें से आया हुआ है। किरचॉफ लॉ लगा के आपने इस लूप का वोल्टेज या, अ, करंट निकालना है और किरचॉफ लॉ का फार्मूला दिया हुआ है, ये किरचॉफ लॉ का फार्मूला है। फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट हर टीचर हर, अ, आज भी मैं जहाँ पे हमारा पेपर हो रहा था तो उधर टीचर्स मौजूद थे जिन्होंने सुबह गेस बताए थे, तो उनमें फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट वो भी शामिल था, वो भी आया हुआ है। अ, न्यूक्लियर फिजन सबसे लास्ट चैप्टर में है, राइट, ये टेंथ क्लास में भी आपने किया होगा। और how can be, uh, how can energy be release in the fusion reactor, तो ये आपके पास लॉन्ग आए हुए थे। तो तमाम के तमाम लॉन्ग जो हैं वो, अ, इंपॉर्टेंट में से ही आए हैं। शॉर्ट क्वेश्चन की जहाँ तक बात है, शॉर्ट क्वेश्चन ना बहुत ज़्यादा मुश्किल थे ना बहुत ज़्यादा ईजी थे, और मॉडल पेपर जो है उसमें से ज़्यादा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है। आपका जो क्वेश्चन है वो ज़्यादातर ऐसे हैं जो कि पंजाब बोर्ड की किताब से या किसी दूसरे बोर्ड की किताब से उठाकर आप लोगों को दे दिए हैं और ये नाम दे दिया कि ये एस एल ओ क्वेश्चन हैं, राइट। हालांकि एस एल ओ तो वो बिल्कुल हो, कुछ बिल्कुल आउट ऑफ द बुक हो या कुछ हो, ऐसा हरगिज़ नहीं है। Why it is safe to stay inside an automobile during light storm. Two charges, अब ये दो चार्जेस हैं, ये न्यूमेरिकल आपकी किताब में मौजूद है फेडरल बोर्ड की किताब में, लेकिन उसकी वैल्यू डिफरेंट है, इधर वैल्यू डिफरेंट है, right. Describe a circuit which continuously varying potential, अब ये पंजाब बोर्ड की किताब से आया, पोटेंशियोमीटर आ जाएगा, रियोस्टेट आ जाएगी। Power, maximum power theorem, will the two long straight parallel wires ca-, ca-, carrying current in opposite direction attract or repel each other? What is galvanometer? A conversion of galvanometer into ammeter और voltmeter मैंने कल परसों निशान लगाया था वीडियो में, उससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आया हुआ है, वो टॉपिक नहीं आया तो न्यूमेरिकल आ गया, ठीक है। आप बच्चों ने ये बात अंडरस्टैंड करनी है कि अगर मैंने कोई चीज़ बताई है, अगर उससे रिलेटेड लॉन्ग नहीं आया तो शॉर्ट आ सकता है, न्यूमेरिकल आ सकता है। Can an efficient step up transformer increase the power level? एक आइडियल ट्रांसफार्मर होता ही वो है जिसका पावर से, सेम रहे। State and prove the second postulate of Bohr atomic model. Bohr atomic model का जो सेकंड पोस्टुलेट है, M V R is equal to N, N H over two pi, इसका प्रूव है छोटा सा, वो करना था। Uh, prove that an ideal capacitor connected to an AC source does not dissipate what, uh, power. RLC series circuit आया हुआ है। पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक और फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंसेस कल परसों वाली वीडियो में मैंने मेंशन की हैं। किसी बच्चे ने कमेंट किया होता कि सर शॉर्ट क्वेश्चन पत्नी कहाँ से आए हुए हैं, अगर आप वो वीडियो देख लो तो ज़्यादातर उसी में से हैं।
डक्टाइल सब्सटेंसेस से रिलेटेड सवाल है, मेंशन किया हुआ था। Amplification devices, what is the working principle of magnetic levitation train, ये मैंने मेंशन नहीं किया था, ये इनका बिल्कुल एस एल ओ क्वेश्चन है। Why is transistor called current amplification device? Explain how a PN junction diode acts as half rectifier. Rectifier मैंने उस दिन परसों निशान लगाया था, हाफ और फुल वेव दोनों। अल्फा बीटा ट्रांजिस्टर से रिलेटेड उसका रिलेशन ड्राइव करना है। The life time of electron uncertainty बतानी है, इसमें कितनी आएगी। अनसर्टेनिटी का फार्मूला था delta T delta E is equal to H. Paschen series बतानी है, जब इलेक्ट्रॉन किसी भी शेल से तीसरे या चौथे शेल में गिरे तो वो पेस्टन सीरीज बनती है। फ्यूजन रिएक्शन कैसे अचीव होता है, नीचे उसका लॉन्ग भी आया हुआ है और ये बताया हुआ है कि जी इसमें से बीटा डिके करवाएं, और बीटा डिके का नीचे फार्मूला भी दिया हुआ है, ये बीटा डिके का फार्मूला दिया कि बीटा डिके इस तरह का होता है, इसको आपने जैसे इस पर अप्लाई करना था। तो बच्चों के रिव्यूज़ मिक्स आ रहे हैं कि पेपर मुश्किल था, कुछ कह रहे हैं बहुत आसान था, कुछ कह रहे हैं कि जी ना ज़्यादा मुश्किल था ना आसान था, जो मैंने टीचर से कंफर्म किया है। तो ये पेपर एक एवरेज पेपर था, बहुत ज़्यादा मुश्किल बहुत ज़्यादा आसान नहीं है। हाँ, लेकिन जो मैट्रिक में पेपर आ रहे थे नाइन टेन के, उनसे थोड़ा सा मुश्किल था, और होगा भी क्योंकि आप लोगों का लेवल एच एस एस सी है ना कि मैट्रिक है। तो दूसरे बच, जो बच्चे हैं जो बाकी अभी पेपर्स का इंतज़ार कर रहे हैं, जिनके पेपर आने वाले हैं, वो जो वीडियोज़ अपलोड की गई हैं, जो पास पेपर्स हैं वो तैयार करें पास पेपर्स को, और जो वीडियोस क्वेश्चन है वो तैयार करें, और अगर टाइम मिलता है तो मॉडल पेपर। इन तीन सोर्सेज से आप लोग जो क्वेश्चन तैयार करेंगे उनसे इंशाल्लाह आपका पेपर इजीली सॉल्व हो जाएगा।